नमस्ते जी, welcome back to my channel. So कैसे आप सब? तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं IGNOU MEG 05 यानी कि लिटरेरी थ्योरी का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है Marxist Criticism. ये टॉपिक जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है एंड एक डिफ़िकल्ट टॉपिक भी माना जाता है, तो इसीलिए मैंने कोशिश की है कि आपको ईजी से ईजी वे में इस वीडियो में समझा पाऊँ। सो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लें, because आगे ऐसी बहुत सारी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर वीडियोस चैनल पे आने वाली हैं। एंड हाँ, मैं आपको एक और बात बता दूं कि ये जो आपका टॉपिक है Marxist Criticism या हम कह सकते हैं मार्क्सिस्ट लिटरेरी थ्योरी, ये आपका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चाहे आप IGNOU एग्ज़ाम दे रहे हो, चाहे आप पीजीटी कर रहे हो, या आपने कोई भी कमीशन फाइट करना है जैसे पीजीटी का हो गया, लिटरेचर ओरिएंटेड टीजीटी का हो गया, या एनवीएस हो गया, केवीएस हो गया, नेट हो गया, सेट हो गया, ये जो आपका टॉपिक है ये हर एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप इस वीडियो को अच्छे से देखना, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी करना। So without any further delay हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। ओके, तो Marxist Criticism जो है वो एक बहुत ही फेमस पर्सन थे, उनसे इंस्पायर्ड है, जिनका नाम था Karl Marx. तो इस Marxist Criticism टॉपिक को डिस्कस करने से पहले हमें Karl Marx के बारे में जानना पड़ेगा, तो पहले हम उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। उसमें तो Karl Marx का जो जन्म था वो अठारह सौ अठारह में हुआ था एंड अठारह सौ तिरासी में इनकी डेथ हो गई थी। ये बहुत ही famous German philosopher, economist and political theorist थे एंड साथ ही इनको एक रेवोल्यूशनरी भी माना जाता है। And he is best known for his work on the theory of communism and his critique of capitalism. तो आपको यहाँ से क्लियर हो ही गया होगा कि इनका एक बहुत ही फेमस वर्क था जो कि बेस्ड था कम्युनिज्म के ऊपर एंड जिसमें इन्होंने क्रिटिसाइज किया था कैपिटलिज्म को। तो ओके, तो यहाँ पर अगर किसी को नहीं पता है कि कैपिटलिज्म क्या होता है तो मैं उन्हें बता दूं कि कैपिटलिज्म एक ऐसा इकोनॉमिकल सिस्टम होता है जिसमें आपकी प्राइवेट ओनरशिप होती है, यानी कि प्राइवेट बिजनेसेस होंगे, प्राइवेट फैक्ट्री फैक्ट्रीज वगैरह होंगी, जो कि आपका पूरा जो मीन ऑफ प्रोडक्शन होगा, जो भी प्रोडक्शन होगा किसी भी चीज़ का, उसको वो कंट्रोल और ओन करते हैं एंड जो भी डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो सारा इन बिजनेस ओनर्स के अंडर ही होता है। मतलब कहीं ना कहीं ये जो ओनर्स हैं कि देखना आप किसी भी अगर पुराने टाइम में अगर आपको पता होगा कि फैक्ट्रीज़ में जो ओनर्स होते थे वो रूल करते थे एंड जो वर्किंग क्लास थी, जो उनके जो भी लेबरर्स होते थे उनको जो है ऑप्रेस करते थे, उनको जो है डेली वेजेस पे रखा जाता था, उनको कम पैसे दिए जाते थे, जिससे क्या होता था कि वर्किंग क्लास जो है वो गरीब की गरीब ही रहती थी, लेकिन जो ओनर क्लास है वो अमीर होती थी, उनकी ग्रोथ होती थी, क्योंकि जितना भी प्रॉफिट होता था कंपनी का वो सिर्फ ओनर क्लास ही उसका फ़ायदा लेती थी। तो यहाँ पर कैपिटलिज्म के कुछ एग्जाम्पल्स हैं, उनको देख लेते हैं। फर्स्ट है United States, known for its market driven economy with minimal government interference in business operations. यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स की जो इकोनॉमी है वो कैपिटलिस्ट है, क्योंकि वहाँ पे जितने भी बिजनेस ऑपरेशंस होते हैं, जो भी आपके वहाँ पे इंडस्ट्रियल वर्क्स होते हैं, जो कि ओनरशिप जो है वो टोटल वहाँ पे प्राइवेटाइजेशन है एंड वहाँ पे जो गवर्नमेंट है वो इंटरफेरेंस बहुत ही मिनिमल मिनिमम लेवल पे करती है। एंड सेकंड है आपका वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज़, यहाँ पर आपकी जो इकोनॉमी है वो कॉम्बिनेशन में है, यानी कि कैपिटलिज्म भी एग्जिस्ट करता है एंड कहीं ना कहीं सोशलिज्म भी एग्जिस्ट करता है। सोशलिज्म जो है वो इक्वालिटी के ऊपर काम करता है, मीन्स वहाँ पर सोशल वेलफेयर प्रोग्राम्स भी चलाए जाते हैं एंड वहाँ पे कहीं ना कहीं कैपिटलिज्म भी एग्जिस्ट करता है। तो हो सकता है यहाँ पे आपको कैपिटलिज्म का जो कॉन्सेप्ट है वो इतना ज़्यादा क्लियर नहीं हो पाया होगा, क्योंकि ये वीडियो जो है वो कैपिटलिज्म और कम्युनिज्म के ऊपर नहीं है, तो मैं इस वीडियो में ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर पाऊँगी। तो मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो डाल रखी है जिसका टाइटल है Karl Marx the communist manifesto. तो वहाँ पे आपका कम्युनिज्म का कॉन्सेप्ट एंड जो कैपिटलिज्म क्या होता है दोनों ही बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किए गए हैं, तो आपको वो वीडियो जाकर जरूर चेकआउट करनी है। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूँगी, आपको डेफिनेटली वो वीडियो जो है वो हेल्प करेगी, क्योंकि अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियरिटी चाहिए तो आपको वो वीडियो देखनी पड़ेगी, तभी आपका बेस क्लियर होगा और आपको आगे समझ आएगा कि एक्चुअल में जो Marxist Criticism है वो क्या है। तो Karl Marx के जो कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स थे उनमें से सबसे इंपॉर्टेंट हैं आपके दो वर्क्स जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट है द कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो, जिसके बारे में अभी जस्ट मैंने बात की थी। ये इन्होंने 1848 में लिखा था एंड ये इन्होंने फ्रेडरिक एंगल्स के साथ कोलैबोरेट करके लिखा था। एक पैम्पलेट था जिसमें Karl Marx ने जो है थ्योरी दी थी सोसाइटी के ऊपर, पॉलिटिक्स के ऊपर, एंड कहीं ना कहीं इन्होंने वर्किंग क्लास किस तरह से जो है काम करती है, ओनर क्लास किस तरह से उनको ऑप्रेस करती है, ये सारी चीज़ें इन्होंने इसमें डिस्कस की हुई हैं। एंड ये कहीं ना कहीं वर्किंग क्लास को इस मैनिफेस्टो में जो है एक तरह से जागरूक करने की कोशिश करते हैं कि वर्किंग क्लास को जो है कैपिटलिज्म जो सिस्टम है उसके अगेंस्ट जो है खड़ा होना ज़रूरी है। एंड सेकंड इनका वर्क था दास कैपिटल, जो कि इन्होंने लिखा था अठारह सौ सतासठ में। ये भी Karl Marx का मोस्ट फेमस वर्क माना जाता है क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा डिटेल में बताया गया है कि वर्किंग क्लास जो है वो किस तरह से ऑप्रेस की जाती है कैपिटलिज्म की वजह से, एंड जो कैपिटलिस्ट हैं वो किस तरह से एक्सप्लॉइट करते हैं वर्कर्स को, एंड जो वेल्थ है वो एक्यूमुलेट जो है वो टोटली आपके करते हैं ओनर क्लास यानी कि रूलिंग क्लास, एंड जो वर्किंग क्लास है उनको प्रॉफिट में से कुछ भी नहीं मिलता है। तो ये दोनों वर्क्स जो है वो Karl Marx के काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। एंड इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो Karl Marx का जो मानना था वो यही था कि दुनिया में मूल रूप से आपके दो ही तरह की समस्याएं हैं जो कि पैसों से रिलेटेड हैं, क्योंकि दुनिया में दो क्लास एग्जिस्ट करती हैं। एक होती है वर्किंग क्लास जो कि स्ट्रगलिंग क्लास होती है जो कि काम करती है फैक्ट्रीज में, एंड दूसरी होती है आपकी ओनर क्लास जो कि रूलिंग करती है एंड ये वर्किंग क्लास का शोषण भी करती है। तो यहाँ पे जो Karl Marx थे इनका मानना यही था कि अगर वर्किंग क्लास का ऑपरेशन ख़त्म करना है तो सभी को यानी कि वर्किंग क्लास के जितने भी लोग हैं उनको जो है एक साथ होकर ओनर क्लास के अगेंस्ट जो है वो वायलेंट रेवोल्यूशन करना होगा।
तो एक्चुअल में Karl Marx का मानना यही था कि जिस दिन ये जो वायलेंट रेवोल्यूशन है ये हो जाएगा, उस दिन वर्किंग क्लास एंड जो रूलिंग क्लास का ये जो सिस्टम है ये ख़त्म हो जाएगा एंड जो आपकी कैपिटलिस्ट सोसाइटी है वो कहीं ना कहीं कोलैप्स हो जाएगी एंड फिर सोशलिज्म की स्थापना होगी। सोशलिज्म का मतलब होता है कि जितने भी आपके पैसे होंगे वो सबको जो है इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे, तो जिससे क्या होगा कि अमीरी और गरीबी का जो फ़र्क है वो ख़त्म हो जाएगा। एंड एट द एंड ये जो कम्युनिस्ट सोसाइटी है ये आपकी सोशलिज्म के बाद जो है आ जाएगी। तो ये आपके Karl Marx का मानना था, क्योंकि कम्युनिस्ट सोसाइटी को ज़्यादा प्रेफरेंस देते थे। सो हम कह सकते हैं कि जो Karl Marx है, यानी कि इनका जो Marxism, इनके नाम से ये जो एक विचारधारा ली गई है, ये एक तरह का आंदोलन था जो एक्चुअल में पुअर एंड स्ट्रगलिंग लोग यानी कि जो वर्किंग क्लास है उनके साथ खड़ा हुआ था। ओके then, तो यही था Karl Marx के बारे में। तो अब जान लेते हैं हमारा मेन टॉपिक जो कि है Marxist criticism. So Marxist criticism is a method of analysing literature that stems from the theories of Karl Marx and Friedrich Engels. यानी कि Marxist Criticism जो है वो लिटरेचर को एनालाइज करने का एक ऐसा मेथड है जो कि Karl Marx and Friedrich Engels की विचारधारा पर बेस्ड है। ये दोनों वही पर्सन्स हैं जिन्होंने कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो भी एक साथ लिखा था। एंड इसके बाद है कि it's all about looking at how economic and social conditions influence literature. Means ये बेसिकली एक्सप्लेन करता है कि कैसे सोसाइटी की social and economical conditions literature को इन्फ्लुएंस करती है। मतलब कि जिस तरह की सोसाइटी होगी, जिस तरह का वहाँ पे आपका मतलब इकोनॉमिकल कंडीशन होगी, वही आपका लिटरेचर भी रिफ्लेक्ट करेगा। ओके, तो Marxist Criticism को अंडरस्टैंड करने के लिए हमें Marxism के कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स का नॉलेज होना ज़रूरी है, तो उनको देख लेते हैं। तो बेसिकली आपके फोर कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि Marxism जिससे जो जिसके ऊपर बेस्ड है। फर्स्ट है आपका हिस्टोरिकल मटीरियलिज्म, सेकंड है क्लास स्ट्रगल, थर्ड है base in superstructure and fourth है आइडियोलॉजी। तो हम सभी को बारी बारी से डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जान लेते हैं हिस्टोरिकल मटीरियलिज्म के बारे में।
तो मार्क्सिस्ट जो हैं वो बिलीव करते हैं कि material conditions and economical factors जो हैं वो कहीं ना कहीं सोसाइटी की डेवलपमेंट को प्राइमरीली इन्फ्लुएंस करते हैं। एंड हिस्ट्री से ही आपका क्लास स्ट्रगल जो है वो एग्जिस्ट किया है। मींस कि क्लास स्ट्रगल रहा है working class and owner class के बीच में, क्योंकि वर्किंग क्लास जो है वो फैक्ट्रीज़ में एज अ वर्कर काम करती थी एंड ओनर क्लास जो है वो फैक्ट्रीज़ के मालिक होते थे। तो ये तो आपको पता ही होगा कि पहले जब भी आपकी वर्किंग क्लास काम करती थी तो पहले उनको कितना ज़्यादा ऑप्रेस किया जाता था। हालांकि अब जो सिचुएशन है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर हो चुकी है। अब जो फैक्ट्री ओनर्स हैं वो ऑप्रेस तो नहीं करते हैं अपने वर्कर्स को, तो अब चीज़ें चेंज हो चुकी हैं। लेकिन हिस्ट्री में ये सब चीज़ें एग्जिस्ट करती थी, जिससे क्या होता था कि वो वर्किंग क्लास है उनको आपके डेली वेजेस पे रखा जाता था। एंड अगर वो कोई प्रोडक्ट बनाते हैं किसी भी फैक्ट्री में, मान लो कि वर्किंग क्लास जो है वो आपकी कोई भी शर्ट अगर बना रही है तो अगर वो शर्ट की लागत उस फैक्ट्री में बनने की है दस रुपये, लेकिन उन वर्किंग क्लास को अगर वही शर्ट बाहर से बाज़ार से अपने बच्चे के लिए ख़रीदनी है तो उन्हें उसके लिए पे करना पड़ेगा तीन सौ रुपये। तो कहीं ना कहीं आप देख रहे हो कि फैक्ट्रीज़ में जिन्होंने काम करके वो प्रोडक्ट बनाया है, बाद में उन्हें वही प्रोडक्ट बाज़ार से कितने ज़्यादा दामों में लेना पड़ता है। तो इससे क्या होता था, इतनी उनकी अर्निंग नहीं होती जितना वो बाहर जाके उनका जो है खर्चा हो जाता था। लेकिन ये जो अब दस से जो तीन सौ तक का सफ़र है, ये जो जितना प्रॉफिट है, ये आपके ओनर्स जो हैं वो कभी भी वर्कर्स के साथ शेयर नहीं करते थे, जिसकी वजह से वर्किंग क्लास जो है वो हमेशा गरीब ही रहती थी एंड जो ओनर क्लास है वो रिच होती रहती थी। एंड ये इसी को आपको कैपिटलिस्ट सोसाइटी भी कहते हैं या कैपिटलिस्ट इकोनॉमी भी कहते हैं। एंड इसी के अगेंस्ट आपके Karl Marx जो है वो काम करते थे, क्योंकि ये वर्किंग क्लास को कहीं ना कहीं सपोर्ट करते थे कि उनको जो है ऑप्रेस ना किया जाए एंड वो जो है वो इस ऑपरेशन के अगेंस्ट जो है अपनी आवाज़ उठाएँ।
सो, हमारा सेकंड पॉइंट है क्लास स्ट्रगल। तो जैसे कि मैंने आपको पीछे बताया कि जो सोसाइटी है उसमें आपकी दो क्लासेस एग्जिस्ट करती थी, यानी कि सोसाइटी आपकी दो क्लासेस में डिवाइडेड थी। एक होती थी आपकी ओनर क्लास और एक होती थी वर्कर क्लास। तो इसमें से जो ओनर क्लास हैं, जो कि ओनर ऑफ द प्रोडक्शन होते थे, उनको कहा जाता था वॉइस गजी एंड वॉजी, वॉइस वॉजी। अब इसकी करेक्ट प्रोनाउंसिएशन तो मुझे भी नहीं बोलने आ रही है, पर आप चेक कर लेना। एंड सेकंड जो आपके वर्किंग क्लास थी उनको कहा जाता था प्रोलेटेरिएट्स। तो ये नाम जो है वो आपके Karl Marx ने दिए थे, एक वर्किंग क्लास को, एक ओनर क्लास को। तो इन दोनों क्लासेस के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट है वो हिस्ट्री से चला आ रहा था, जिस कारण सोशल चेंजेस भी आए। एंड अब हमारा नेक्स्ट पॉइंट है बेस एंड सुपरस्ट्रक्चर। तो जो सोसाइटी है वो दो पार्ट में डिवाइडेड है, एक सोसाइटी का बेस माना जाता है एंड सेकंड जो है सुपरस्ट्रक्चर माना जाता है। तो बेस में इंक्लूडेड होते हैं सोसाइटी की जो भी इकोनॉमिकल फाउंडेशंस होती हैं, यानी कि सोसाइटी को जहाँ से भी पैसा आ रहा है, चाहे वो फैक्ट्रीज़ हैं, चाहे वो कोई भी प्राइवेट कोई भी ऑपरेशंस किए जा रहे हैं, वो सारा आपका बेस में इंक्लूड होता है। सो, जैसे कि मैंने आपको बताया कि बेस में बेसिकली आपका इंफ्रास्ट्रक्चर्स आते हैं, जैसे कि फैक्ट्री होगी, मशीनरी होगी, रॉ मटेरियल्स हो गए, एंड आपकी जो प्रोडक्शन है वो कहीं ना कहीं आपका बेस होता है। जो भी प्रोडक्शन जहाँ से हो रही है वो आपका बेस है, जहाँ पे आपकी जो इकोनॉमी है वो बेस्ड होती है। इसमें आपकी वर्किंग क्लास जितने भी लोग होते हैं वो आते हैं, कैपिटलिस्ट आते हैं, ठीक है। एंड दूसरा जो सुपरस्ट्रक्चर होता है वो होता है कल्चर, आइडियोलॉजीज, पॉलिटिक्स, आपका जो सोशल इंस्टीट्यूशन है, प्रैक्टिसेस हैं, जिनमें चेंजेस जो है वो कहीं ना कहीं बेस के कारण ही आती हैं। आपको पता है आपकी जिस तरह की इकोनॉमी होगी उसका इन्फ्लुएंस जो है वो आपके कल्चर के ऊपर, आपकी आइडियोलॉजीज़ के ऊपर जो है वो पड़ता ही पड़ता है।
सो, आपका नेक्स्ट पॉइंट है आइडियोलॉजीज। तो आइडियोलॉजी में बेसिकली बात की गई है एक टाइप की विचारधारा की कि आइडियोलॉजी होती है सेट ऑफ बिलीफ वैल्यूज़ जो सोसाइटी पर अपना इन्फ्लुएंस डालती है, जो मतलब सोसाइटी को डोमिनेट करने के ऊपर विश्वास रखती है। एंड अकॉर्डिंग टू मार्क्सिस्ट उनका मानना था कि आइडियोलॉजी जो थी वो बहुत ही गंदी थी आपके जो वर्किंग क्लास के अगेंस्ट जो थे आपके रूलिंग क्लास, ठीक है। रूलिंग क्लास क्या करती थी कि वो अपनी आइडियोलॉजी जो है वो सोसाइटी के ऊपर थोपती थी, इम्पोज करती थी, ताकि सोसाइटी बेसिकली जो आपकी वर्किंग क्लास है वो उन पर अपनी डोमिनेंस दिखा सके, मतलब वर्किंग क्लास को हमेशा अपने अंडर दबा के रख पाए। क्योंकि ये होता भी है कि जो अमीर होता है वो गरीब को हमेशा ऑप्रेस करने की कोशिश करता है। तो कहीं ना कहीं इस आइडियोलॉजी के अगेंस्ट था आपका Karl Marx का ये Marxist Criticism, क्योंकि ये इन चीज़ों को बिल्कुल भी प्रमोट नहीं करता था। इनके हिसाब से जो ये ऑपरेशन हो रहा है वर्किंग क्लास का, ये बहुत ही गलत है एंड जो Marxist Criticism है वो इसी के अगेंस्ट जो है वो काम भी करता है। तो ये थे बेसिक कॉन्सेप्ट Marxism के ऊपर। तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगी कि अगर आपको ये लेक्चर पसंद आ रहा है, आपको कंटेंट अच्छा लग रहा है, तो आप इस टॉपिक के जो मेरे हैंड रिटन नोट्स हैं उनको आप खरीद सकते हो। इसके लिए आपको थोड़ा सा अमाउंट जो है वो पे करना पड़ेगा, फोर्टी नाइन रुपीज़ आपको इसके जो है वो पे करने पड़ेंगे, क्योंकि मैंने भी थोड़ी मेहनत की होती है, थोड़ा सा अपने को भी फाइनेंशियल सपोर्ट आ जाता है। तो इसीलिए अगर आपको ख़रीदने होंगे तो आप सोच समझ के ख़रीद लेना, क्योंकि पैसे आपके रिफ़ंड नहीं हो पाएंगे। अगर आपको वर्थ इट लगता है तो आप ख़रीदना, अगर आपको नहीं लगता है तो आप रहने देना। एंड आपको पूरी डिटेल्ड नोट मिलेंगे जो मैं आपको प्रोवाइड करूँगी इस टॉपिक के ऊपर। तो आपको करना कुछ नहीं है, आपका ये जो यहाँ पे एक व्हाट्सएप नंबर दे रखा है, यही नंबर आपका जीपे पे भी है। अगर आप नंबर के थ्रू पेमेंट करना चाहते हो तो वो भी हो जाएगा, अगर आप स्कैन करके करना चाहते हो तो वो भी हो जाएगा। लेकिन आपको जब आप पेमेंट कर लोगे उसके बाद आपको इस व्हाट्सएप नंबर पे ही वो स्क्रीनशॉट डालना है पेमेंट का। उसके आपके विद इन फाइव मिनट्स जो है मैं आपको सॉफ्ट कॉपी अपने हैंड रिटन नोट्स की जो है वो जो पीडीएफ है वो आपको सेंड कर दूंगी। तो जिस किसी को भी लेने होंगे वो ले सकता है, सिर्फ आपको फोर्टी नाइन रुपीज़ जो है वो पे करने हैं। बाकी अगर आपको अच्छा लगता है तो ही आप लेना। ओके, तो ओके तो नेक्स्ट है कुछ एग्जाम्पल जो कि Marxist Criticism को रिफ्लेक्ट करते हैं। तो ये दो एग्जाम्पल हैं, दोनों ही आपकी नॉवेल्स के एग्जाम्पल हैं। फर्स्ट है चार्ल्स डिकन्स की novel a tale of two cities, second है एफ स्कॉट का द ग्रेट गैट्सबी। तो पहले हम जान लेते हैं चार्ल्स डिकन्स की a tale of two cities में क्या है, किस तरह से Marxist Criticism को जो है वो इलेबोरेट करती है या उसको रिफ्लेक्ट करती है। तो ये जो नॉवल है इसकी सेटिंग है फ्रेंच रेवोल्यूशन के टाइम की, एंड ये जो नॉवल है ये वर्किंग क्लास एंड ये हम कह सकते हैं जो पुअर क्लास लोग हैं उनके ऑपरेशन को बहुत अच्छे से डिपिक्ट करती है। एंड ये ऑपरेशन कौन करता है, नन अदर देन आपकी ओनर क्लास, जिसको आप ऑपरेसिंग क्लास भी बोल सकते हो, रूलिंग क्लास भी बोल सकते हो। ये कहीं ना कहीं आपके वर्किंग क्लास को जो है वो ऑप्रेस किया करती थी। And Marxist point of view जो बेसिकली आपका डिपिक्ट करता है क्लास स्ट्रगल को ही। एंड ये कहीं ना कहीं स्ट्रगल को बताता है जो हमेशा एग्जिस्ट किया है आपके एरिस्टोक्रेसी एंड जो वर्किंग क्लास है उनके बीच में। तो इस नॉवल में कहीं ना कहीं चार्ल्स डिकन्स ने इस कैपिटलिस्ट सिस्टम को, जो भी इसमें कैपिटलिस्ट सिस्टम का जो इनजस्टिस है उसको अच्छे से क्रिटिसाइज़ किया है। तो हम कह सकते हैं कि चार्ल्स डिकन्स की ये जो नॉवल है ये Marxist Criticism के ऊपर बेस्ड है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है एफ स्कॉट का द ग्रेट गैट्सबी नॉवल। तो ये नॉवल भी कहीं ना कहीं सिमिलर ही है, मतलब इसका भी कॉन्सेप्ट सिमिलर ही है चार्ल्स डिकन्स की इस नॉवल की तरह ही। तो ये जो नॉवल है ये आपकी बेसिकली एक्सप्लोर करती है 1920 के दौरान अमेरिकन लोगों के जो ड्रीम्स हैं, उनकी जो सोशल स्ट्रेटिफिकेशन है उसको अच्छे से डिपिक्ट करती है। एंड एक मार्क्सिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से इस नॉवल को देखा जाए तो इसमें भी इकोनॉमिकल जो डिस्पैरिटीज़ हैं उनको अच्छे से दिखाया गया है, बिकॉज इसमें दो कैरेक्टर्स होते हैं, एक आपका गैट्सबी होता है एंड सेकंड होता है आपका टॉम बुचनन। एंड ये दोनों ही कहीं ना कहीं इकोनॉमिकल उसमें जो है स्टेटस में एक दूसरे से बिल्कुल अपोजिट होते हैं। तो एक मार्क्सिस्ट जो है वो इस नॉवल को एक रिवीलिंग वर्क की तरह देखता है जिसमें कैपिटलिस्ट सोसाइटी के करप्शन को, उसकी इनइक्वालिटी को अच्छे से एक्सपोज किया गया है। सो, ये तो थे हमारे एग्जाम्पल्स। तो नेक्स्ट जान लेते हैं the role of literature in society, यानी कि एक लिटरेचर जो है वो सोसाइटी को किस तरह से इम्पेक्ट करता है, या हम कह सकते हैं कि लिटरेचर का क्या रोल रहता है सोसाइटी को बिल्डअप करने के लिए। तो देख लेते हैं, आपके बेसिकली तीन मेन पॉइंट हैं इसमें। फर्स्ट है रिफ्लेक्ट सोशल कंडीशंस, सेकंड है challenge dominant ideologies and third है प्रमोट सोशल चेंज।
ओके, तो फर्स्ट पॉइंट है रिफ्लेक्ट सोशल कंडीशंस। तो आपको इस पॉइंट के पढ़ने से ही क्लियर हो गया होगा कि लिटरेचर जो है वो कहीं ना कहीं सोसाइटी में जो भी कंडीशंस हैं, जो नेगेटिव कंडीशंस हैं, उसको रिफ्लेक्ट करने का एक बहुत अच्छा ज़रिया हो सकता है, क्योंकि आप लिटरेचर के थ्रू जो है वो अवेयरनेस जो है वो स्प्रेड कर सकते हो। आप सोसाइटी की नेगेटिविटी को जो है लिटरेचर के ऊपर रिफ्लेक्ट करके लोगों तक पहुँचा सकते हो। एंड यही यहाँ पे जो आपके मार्क्सिस्ट थे उनका भी मानना था। मार्क्सिस्ट मानते थे कि जो लिटरेचर है वो ऑर्डिनरी लोगों के स्ट्रगल को एंड उनके एस्पिरेशंस को अगर अच्छे से रिफ्लेक्ट करे एंड उस लिटरेचर को अगर जो लोग हैं वो पढ़ें तो कहीं ना कहीं उनके मन में अवेयरनेस जो है वो आ सकती है एंड लोग जो है वो सोशल इनजस्टिस के अगेंस्ट जो है वो अवेयर हो सकते हैं। तो ये पॉइंट भी यही बता रहा है कि आपकी जो लिटरेचर है उसमें एक ताकत है कि जो डोमिनेंट आइडियोलॉजीज़ हैं जो कि ओनर क्लास की होती हैं उनको जो है ये चैलेंज कर सकता है, मतलब उनके ऊपर जो है टारगेट कर सकता है। कैसे? मार्क्सिस्ट मानते थे कि जो लिटरेचर होता है वो सोसाइटी के स्ट्रगल को अगर अच्छे से रिवील करता है, सोसाइटी की हर एक बारीकी को, उनके दुख दर्द को, उनके स्ट्रगल को अच्छे से अगर लिटरेचर के थ्रू जो है रिवील किया जाएगा तो लिटरेचर में ये ताकत है कि वो लोगों को social change and critical thinking के लिए इंस्पायर कर सकता है एंड जो आपके डोमिनेंट आइडियोलॉजीज़ हैं आपके ओनर क्लास की, उनको जो है वो चैलेंज कर सकता है एंड लोगों को उसके अगेंस्ट जो है वो खड़ा कर सकता है।
तो थर्ड पॉइंट है प्रमोट सोशल चेंज। तो यहाँ पे भी आपके हेडिंग से क्लियर हो रहा है कि एक लिटरेचर जो है वो कहीं ना कहीं आपकी सोसाइटी में चेंजेस लाने की ताकत रखता है। तो आपके मार्क्सिस्ट मानते थे कि लिटरेचर जो है वो यूटोपियन विज़न को प्रेजेंट करने वाला होना चाहिए। यूटोपियन विज़न यानी कि एक अच्छी परफेक्ट सोसाइटी को क्रिएट करने वाला होना चाहिए, ताकि जो लोग उस लिटरेचर को पढ़ रहे हैं वो उससे मोटिवेट हो सकें एंड लोग जो हैं वो इनइक्वालिटी को ख़त्म करने की कोशिश करें।